हेलो फ्रेंड्स, मैं आप सबको Cyber Guard के इस ब्रांड न्यू कोर्स में स्वागत करता हूं। इमेजिन करें कि आप अपने फेवरेट कॉफ़ी शॉप पर बैठकर मस्त कॉफ़ी पी रहे हैं और आप नोटिस करते हैं कि कैसे सभी लोग अपने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर ये सारी चीजें कैसे काम करती हैं और आखिर इसके पीछे का राज क्या है? तो मैं आपको बता दूं कि ये सारी चीजें networking की मदद से पॉसिबल हो पाई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं what is computer networking. Basically computer networking refers to interconnected computing devices that can exchange data and share resources with each other. चलो इस चीज को हम बहुत ही बेसिक से सीखते हैं। इमेजिन करो कि आप कोई एक ऑर्गेनाइजेशन या फिर बिजनेस बना रहे हैं, तो उस बिजनेस को हमें आगे बढ़ाने के लिए क्या चाहिए होता है? इसका सिंपल सा मूल मंत्र है कि जितने भी एम्प्लॉयज हैं वो एक दूसरे से अच्छे से कनेक्टेड रहें और एक दूसरे से कम्युनिकेट कर पाएं और अपने थॉट्स और आइडियाज को एक दूसरे के साथ शेयर करके आगे बढ़ें। तो जैसे एक ऑर्गेनाइजेशन बनती है उसी तरह से networking भी काम करती है। बहुत सारे devices एक दूसरे से कनेक्ट होकर सारे इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। तो I think अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर networking क्या होती है। तो अभी हम बात करते हैं फीचर्स ऑफ computer networking के, मतलब इसके फीचर्स क्या क्या हैं या फिर इसके फायदे क्या क्या हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले कम्युनिकेशन स्पीड। networking की मदद से आप दुनिया में किसी से भी कम्युनिकेट कर सकते हैं, कोई भी फाइल शेयर कर सकते हैं, अपने फाइल और अपने डेटा को बैकअप कर सकते हैं और उस डेटा को फिर से आप बहुत ही ईजी वे में यूज कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर शेयरिंग, मतलब आप कोई भी एप्लीकेशन शेयर कर सकते हैं या फिर कोई भी ऐसी हार्डवेयर चीजें शेयर कर सकते हैं। और networking की मदद से ही हम अपने डिजिटल लाइफ को सिक्योर भी करते हैं। स्केलेबिलिटी भी है और रिलायबिलिटी भी है, मतलब ये बहुत ही फ्लेक्सिबल और इजी है यूज करना। तो अभी हम बात करते हैं फर्स्ट computer network के बारे में। The US Advance Research Projects Agency network ARPANET was the first public packet switched computer network. It was first used in 1969 and finally decommissioned in 1989. ARPANET's main use was for academic and research purposes. तो बेसिकली जो हमारा फर्स्ट computer network था उसका नाम था arpanet और ये 1969 में यूएस गवर्नमेंट द्वारा बनाया गया था और यहाँ पर इसका यूज 1989 से स्टार्ट हो चुका था। और इसी के साथ साथ इसका जो मेन पर्पस था, मतलब इसके बनाने का जो मेन पर्पस था वो था एकेडमिक और रिसर्च पर्पसेस, मतलब स्टडी के लिए ये बनाया गया था और रिसर्च करने के लिए इसको क्रिएट किया गया था। अभी हम बात करने वाले हैं कंपोनेंट्स इन networking के। तो अब हम बात करते हैं networking के अंदर जितने भी कंपोनेंट्स पड़ते हैं उनके बारे में। तो इसके अंदर राउटर्स, स्विचेस और फायरवॉल्स जैसे कंपोनेंट्स इन्वॉल्व होते हैं। वैसे यहाँ पर बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, बट यहाँ पर हम कुछ स्पेसिफिक कंपोनेंट्स के बारे में अच्छे से जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम राउटर्स के बारे में जान लेते हैं। राउटर्स को हम internet के एक निर्देशक या फिर ट्रैफिक की तरह समझ सकते हैं। हमारी जो डेटा शेयरिंग होती है उसको यही राउटर्स अच्छे से प्रॉपर तरीके में शेयर करने में मदद करते हैं। और यहाँ पर आप इस डॉक्यूमेंटेशन को भी पढ़ सकते हैं। बाकी इस चीज को हम आगे इस सीरीज के अंदर और भी अच्छे से समझने वाले हैं। तो अब बात करते हैं हम स्विचेस के बारे में। Switch is a multiport device that improves network efficiency. Switches एक तरह से ट्रैफिक कंट्रोलर की तरह काम करती है। इसका काम होता है जो डेटा जिसके साथ शेयर कर रहे हैं उसी के पास ले जाने में और कम्युनिकेशन को और भी बेहतर और फास्टर करने में मदद करना। और इसी के साथ साथ अब हम बात करने वाले हैं फायरवॉल्स के बारे में। A firewall restricts the internet traffic of a private network controlling what goes in and out. तो बेसिकली फायरवॉल्स का काम होता है हमारे नेटवर्क को सिक्योर करना और सभी इनकमिंग और आउटगोइंग ट्रैफिक को मॉनिटर करना। इसको हम महाभारत के कर्ण के कवच और कुंडल के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं। जैसे कर्ण के कवच और कुंडल उसको सभी अटैक से बचाते थे, उसी तरह से ये भी हमारे नेटवर्क को किसी भी अनऑथराइज्ड एक्सेस और सभी साइबर अटैक से बचाने में हेल्प करता है। सो गाइस, अब हम बात करने वाले हैं नेटवर्क प्रोटोकॉल्स के बारे में, खास करके टीसीपी और आईपी के बारे में। इसको हम एक तरह के लैंग्वेज समझ सकते हैं जो कि हमारे डिवाइसेस यूज करते हैं एक दूसरे से बात करने के लिए। टीसीपी और आईपी मतलब ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल, ये दोनों इंटरनेट के फाउंडेशन है और इन्हीं दोनों की मदद से डेटा को ट्रांसमिट और शेयर की जाती है पूरी दुनिया में। तो जैसे हम किसी से बात करने के टाइम पर कुछ रूल्स को फॉलो करते हैं, जैसे कि आप मान सकते हैं अगर हम किसी सीनियर से बात करते हैं तो उनको रेस्पेक्ट देते हैं, उसी तरह से जितने भी डिवाइसेस नेटवर्क से कनेक्टेड होते हैं वो टीसीपी और आईपी को फॉलो करते हैं एक प्रॉपर सीमलेस कम्युनिकेशन के लिए। सो गाइस, सिंपल आप जो भी चीजें अपने डिवाइस में करते हैं, लाइक किसी को मेल सेंड करना, लाइव स्ट्रीमिंग करना या फिर सोशल मीडिया हैंडल को यूज करना, ये सारी चीजों को वर्क करने के पीछे एक बहुत ही सिस्टमिक चीज जैसे कि वेब नेटवर्क्स, उसके कंपोनेंट्स और प्रोटोकॉल्स की मदद से पॉसिबल होता है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ मैं आप लोगों से अलविदा लेना चाहता हूं एंड आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you and happy networking.